आज दिनांक तेरह मई 2024 को एनआरडीएलएड मामले को लेकर आपका सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई हुआ। ये जो आपका मामला था तो उत्तराखंड के संदर्भ में आपका मामला जो है सुप्रीम कोर्ट में गया था, जिसका आज यहाँ पर आपका सुनवाई भी जो है आपका कंप्लीट यहाँ पर हो चुका। इसमें देखेंगे तो जो भी यहाँ पर एनआरसी डीएलएड शिक्षक है, आप लोग यहाँ पर एक तरीके से जीत जो है आपका मिला है। क्या आपके यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट की तरफ से डिसीजन दिए गए, स्टे का यहाँ पर आपका क्या मैटर है और यहाँ पर टीपी एसेप्ट का यहाँ पर आपका क्या मैटर है, आइए यहाँ पर बहुत कम समय में जो है वो देख लेते हैं। आप यहाँ पर ध्यान रखिएगा, ये जो आपका टीपी एक्सेप्ट को लेकर है तो यहाँ पर जो आपके ट्रांसफर पिटीशन है वो यहाँ पर आज जो है वो सुप्रीम कोर्ट की तरफ से यहाँ पर आपके एक्सेप्ट जो है कर लिए गए हैं। उसके साथ यहाँ पर जो आपका स्टे वाला मैटर है तो ये जो आपका एनआरडीएल मामले का जो भी यहाँ पर आपके सुनवाई वगैरह था तो उस पर यहाँ पर जो सुप्रीम कोर्ट है उसके तरफ से यहाँ पर आपके स्टे भी जो है आपके लगा दिए गए हैं। आप यहाँ पर देखेंगे तो सुप्रीम कोर्ट की तरफ से जो आपका मेन डिसीजन है कुछ इस तरीके से जो है आपका डिसीजन है। दरअसल यहाँ पर आप सभी लोग को पता होगा कि एनआरडीएल मामले को लेकर अलग अलग राज्य के आपके हाई कोर्ट में भी आपका मामला जो है चल रहा है। पश्चिम बंगाल में आप देखेंगे तो पश्चिम बंगाल का जो आपका हाई कोर्ट है वहाँ पर भी एनआरडीएलएड का जो आपका मामला है वहाँ पर आपका पेंडिंग पड़ा है। पटना में भी आप देखेंगे तो पटना में भी आपका एनआरडीएलएड मामले का आपका कोर्ट केस किया गया है। उत्तराखंड में यही मैटर है। उसके अलावा असम का भी आपने देखा होगा। उसके अलावा जो आपका इलाहाबाद हाई कोर्ट है यानी उत्तर प्रदेश का जो आपका हाई कोर्ट है वहाँ पर भी एनआरडीएलएड जो आपका मामला है उसका सुनवाई को लेकर आपका कोई केस वगैरह या फिर पेंडिंग मामला इस तरीके से आपका पड़ा। तो यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट की तरफ से आज यहाँ पर क्या किया गया कि ये जितने भी आपके केस हैं सबको यहाँ पर ट्रांसफर आपके सुप्रीम कोर्ट सुप्रीम कोर्ट में यहाँ पर लाने को लेकर आपका बोला गया है। यानी राज्य के हाई कोर्ट में किसी भी तरीके का एनआरडीएलएड मामले को लेकर अब यहाँ पर आपका जो है सुनवाई नहीं होगा, क्योंकि ये भी आपका मामला काफ़ी ज़्यादा फंसा रहा था और इसमें भी आपके काफ़ी ज़्यादा परेशानी हो रहा था कि राज्य के हाई कोर्ट की तरफ से कुछ और यहाँ पर डिसीजन दिए जा रहे थे और अलग तरीके से आपके सुप्रीम कोर्ट वगैरह का तो मतलब काफ़ी उस तरीके से आपका यहाँ पर दिक्कत हो रहा था। तो सुप्रीम कोर्ट की तरफ से यहाँ पर साफ तौर पर मना कर दिया गया कि राज्य के हाई कोर्ट में एनआरडीएलएड मामले को लेकर कोई यहाँ पर आपका सुनवाई नहीं होगा। जो भी यहाँ पर जिस भी राज्य के हाई कोर्ट में मामला है उन सभी मामले को सुप्रीम कोर्ट में आपका ट्रांसफर किया जाएगा और जो भी राज्य के हाई कोर्ट है उनको यहाँ पर बुलाकर इस तरीके से जो आपके डिसीजन वगैरह हैं वो यहाँ पर आपका जो है वो लिया जाएगा। तो ऐसा यहाँ पर जो सुप्रीम कोर्ट है उनके तरफ से यहाँ पर बोला गया कि जितने भी राज्य के हाई कोर्ट में मामला है उन सभी मामले को यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट में जो है वो लाया जाए। उसके साथ ही यहाँ पर जो आपके सुप्रीम सुप्रीम कोर्ट है उनके तरफ से इस चीज़ को लेकर स्टे भी आपका लगाया गया है कि ऐसा नहीं कि जो आपके एन आर डी है उनको मतलब इस तरीके से मतलब उनके जो डिसीजन है राज्य के हाई कोर्ट की तरफ से पहले तो रोक लगा दिया गया, उसके साथ ही जो आपके स्टे वगैरह है इस पर भी आपका किया गया कि एन आर डी के फेवर में हो या फिर जो भी यहाँ पर फेवर में नहीं हो उस पर यहाँ पर कोई इस तरीके का आपका डिसीजन नहीं होगा, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट की तरफ से एन आर डी को आपका इनवैलिड किया गया है तो सुप्रीम कोर्ट की तरफ से ही आपका वैलिड किया जाएगा। इसके अलावा कोई अन्य आपका जो रास्ता नहीं है। तो यहाँ पर जो आपके सुप्रीम कोर्ट है उनके तरफ से ही यहाँ पर जो आपकी अगली सुनवाई है उसमें यहाँ पर आपके डिसीजन जो है वो ले जाएंगे कि किस तरीके से यहाँ पर जो भी N R C D शिक्षक हैं आप लोग डीएलएड के हैं तो उसको यहाँ पर किस तरीके से आपका यहाँ पर शामिल किया जाएगा। तो अगले सुनवाई में यहाँ पर आपका फाइनल जो है पक्का होगा। तो एक तरीके से देखेंगे तो यहाँ पर आपका जीत ये मिला है स्टे को लेकर पहली बात। दूसरा बात यहाँ पर है आपके जो हाई कोर्ट का मामला था तो उसको यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट में। और सबसे बड़ी बात यहाँ पर है सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई को लेकर, तो यहाँ पर जो आपके सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई होगा, जो आपकी अगली सुनवाई है वो यहाँ पर आपका जुलाई 2024 में जो है वो यहाँ पर आपका सुनवाई होगा। तो ये कहीं ना कहीं जो एन आर सी शिक्षक हैं आप लोग के लिए जीत है। आप लोग बोलेंगे कि जुलाई में सुनवाई होगा तो आज यहाँ पर कैसे जीत है। देखिए सबसे बड़ी बात यहाँ पर है कि आप लोग का सुनवाई हुआ, क्योंकि यहाँ पर जो भी आपका हाई कोर्ट में जो आपके मामले थे उस पर यहाँ पर आपका रोक लगाया गया। सभी हाई कोर्ट के जो भी आपके डिसीजन हो या फिर जो भी आपका मामला हो, सभी मामले को सुप्रीम कोर्ट में जो है आपका ले जाया जाएगा। और वहाँ पर जो भी आपका राज्य का हाई कोर्ट है जहाँ से भी आपका मामला पेंडिंग वगैरह है, उन सभी मामले को ध्यान में रखते हुए सुप्रीम कोर्ट जो आपका है उनके तरफ से किस तरीके से आपका एन आर को शामिल किया जाएगा उस पर आपका सुप्रीम कोर्ट की तरफ से आपके डिसीजन जो है वो ले जाएंगे। तो बेसिकली आज का जो आपका निर्णय है यही आपका सुप्रीम कोर्ट की तरफ से आपका निर्णय दिया गया है। और यहाँ पर आप मान सकते हैं कि जो भी एन आर सी शिक्षक हैं आप लोग को यहाँ पर जीत मिला है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट में भी आप देखेंगे तो सुप्रीम कोर्ट में आपको कोई रास्ता नहीं मिला था कि हम अपनी बात किस तरीके से सुप्रीम कोर्ट में जो है वो रखेंगे। तो ये आपका है। बाकी भले ही आपका उत्तराखंड के मैटर को लेकर है, लेकिन आप लोग का जो विशेष ध्यान होगा बिहार की जो आपकी शिक्षक भर्ती है उसको लेकर है। तो देखिए आप यहाँ पर ध्यान रखिएगा कि जब हम यहाँ पर बोल रहे हैं कि आपकी सुनवाई कब होगी, आपकी सुनवाई यहाँ पर जुलाई में होगी, तो इसका मतलब साफ है कि जो आपका BPSC TRE थर्ड है उसमें आप लोग को यहाँ पर मौका नहीं मिलेगा। लेकिन जो आपका BPSC TRE फोर्थ होगा उसमें यहाँ पर लगभग लगभग आपके यहाँ पर पूरा चांस है कि आप लोग को यहाँ पर मौका जो है मिलेगा, जितने भी यहाँ पर एन आर सी शिक्षक हैं, क्योंकि इसमें भी आप देखेंगे तो जो आपका टीआरई फोर्थ का एग्जाम होगा 24 अगस्त 2024 को जो है कंडक्ट करा जाएगा। और यहाँ पर जो आपके सुप्रीम कोर्ट है उनके तरफ से यहाँ पर क्या है कि आपका जुलाई में ही ये जो आपका एन आर मामला है तो इसको इस मामले को लेकर आपका क्लियर जो है कर दिया जाएगा। और पेपर आपका BPSC TRE फोर्थ का कब होगा, 24 अगस्त 2024 को होगा। तो इसका मतलब साफ है कि आपके एग्जाम से एक दिन पहले यदि सुप्रीम कोर्ट की तरफ से आपके डिसीजन दे दिए जाते हैं कि एन आर बिल्कुल यहाँ पर वैलिड है, तो एक दिन पहले आपका पोर्टल खुलेगा। जिस तरीके से आपने देखा था कि BPSC TRE फर्स्ट का जो आपका सप्लीमेंट्री रिजल्ट था और टीआरई टू का जो आपका रिजल्ट था वो यहाँ पर बीपीएससी की तरफ से आपका जिस तरीके से सुप्रीम कोर्ट के डिसीजन पे आपका रोक लगाया गया, तो वहीं जब यहाँ पर आपका जुलाई में सुप्रीम कोर्ट की तरफ से आपके डिसीजन दिया जाएगा कि एन आर को शामिल किया जाए, तो फिर एक दिन पहले यानी एग्जाम से एक दिन पहले जो भी यहाँ पर एन आर सी शिक्षक होंगे उनको यहाँ पर कोर्ट की तरफ से मतलब डिसीजन आएगा, तो यहाँ पर आपको शामिल जो है कर लिया जाएगा। तो इसलिए जो भी यहाँ पर टीआरई फोर्थ में होंगे यानी आप यहाँ पर एन आर सी शिक्षक होंगे तो आप अपनी तैयारी भी जो है वो साथ में करते रहेगा। बाकी थोड़ा सा यहाँ पर आप लोग को इंतजार करना पड़ेगा जुलाई को लेकर कि जुलाई में आपका सुप्रीम कोर्ट में किस तरीके से आपके डिसीजन जो है वो दिए जाते हैं, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट में इतना लंबा समय लेने का मतलब यहाँ पर यह है क्योंकि जितने भी आपके राज्य के हाई कोर्ट हैं उस राज्य के हाई कोर्ट से जो भी आपका एन आर मामले को लेकर केस वगैरह आपका किया गया है तो सभी केस आपका सुप्रीम कोर्ट में जो है आपका ट्रांसफर किया जाएगा। तो इसमें जो आपका यहाँ पर समय वगैरह है एक से डेढ़ महीने यहाँ पर जो है वो समय लगेगा। तो यही एन आर को लेकर अपडेट है। बाकी जैसे भी अन्य अपडेट या फिर इन्फॉर्मेशन होते हैं आप सभी लोग को पता है कि हम इस platform right to education India जो शेयर कर देते हैं। और अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए होंगे सब्सक्राइब करते बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, bye bye, take care, all best, thank you for listening, God bless all, thank you.